चुनावी दंगल सज चुका है। नगर निगम में सभी राजनीतिक दल जनता के बीच में अपनी पकड़ को मजबूत करना शुरू कर चुके हैं, लेकिन कौन किस पर कितना भारी होगा और जनता के दिल में कौन उतर रहा है, ये वोट से ही जनता जवाब देगी। लेकिन ये वक्त है रिपोर्ट कार्ड का, जनता के बीच जाने का, ये बताने का कि हमने कितना काम किया है और कौन कौन से काम नहीं हुए हैं, ये मुद्दे विपक्ष उठाएंगे। तो कौन होगा एमसीडी पर काबिज, चुनाव से जुड़ी हर बड़ी खबर हम बताएंगे आपको, क्योंकि चुनाव मतलब टोटल न्यूज। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा खास कार्यक्रम दिल्ली का दंगल। तो नगर निगम की चुनावी बेला सज चुकी है और आज हम बात करेंगे कृष्णा नगर वार्ड इक्कीस ई की। बहुत सारे काम है जिसका जनता इंतजार करती है कि ये काम हो जाए, अधूरे पड़े हुए हैं, जो समस्याएं हैं वो चुनावों से पहले ही निपट जाए, लेकिन इन्हीं समस्याओं को मुद्दा बनाकर जनता के बीच में जाया जाता है। हमारे साथ खास मेहमान जुड़े हुए हैं, हमारे साथ संदीप कपूर साहब जुड़े हुए हैं जो कि निगम पार्षद हैं, मौजूदा मौजूदा वक्त में निगम पार्षद हैं। जुगल अरोड़ा जी हमारे साथ Aam Aadmi Party की तरफ से जुड़े हुए हैं और चंद्रमोहन शर्मा जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, नेता हैं Congress के। बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आप तीनों ही मेहमानों का। सबसे पहले संदीप कपूर साहब जी के पास जाऊंगी। संदीप जी, आप एमसीडी में हैं, बार बार कामों की बात करते हैं कि निगम ने ये काम किया है, वो काम नहीं किया, लेकिन जमीन पर जब आप देखेंगे तो जनता में नाराजगी है निगम के खिलाफ। वो नाराजगी क्यों है? तीस सेकंड है सर आपके पास ओपनिंग रिमार्क।
देखिए, निगम का काम जनता के साथ बिल्कुल जुड़ा हुआ है और जैसे घर में आपको रोज़ साफ सफाई करनी है, लाइट देखनी है, ऐसे निगम के काम है जो आपको रोज़ और लगातार करने हैं, जिसमें साफ सफाई है, पार्किंग की व्यवस्था है, स्ट्रीट लाइट्स है, आपको जो प्राइमरी एजुकेशन है, प्राइमरी हेल्थ है और डेंगू मलेरिया की रोकथाम के लिए कर्मचारियों ने जाना है, ऐसे बहुत सारे काम हैं जो निगम ही करता है और जनता के साथ जुड़ा होता है। तो जब आप रोज़ रोज़ काम करते हैं, अगर कहीं छोटी मोटी कमी रहती है, लेकिन व्यवस्था में सुधार, ज़्यादा से ज़्यादा काम करना, जनता के बीच में रहना और लोगों तक उन सुविधाओं को पहुंचाना, यही हमारा काम है और लगातार हम उसमें लगे रहते हैं।
फॉगिंग की आप बात कर रहे हैं, सबसे ज्यादा यही कहा गया कि एमसीडी ने फॉगिंग नहीं कराई, निगम ने फॉगिंग नहीं कराई, यही वजह है कि डेंगू बढ़ता गया। चंद्रमोहन जी,
देखिए, मेरे मित्र निगम पार्षद हैं और अभी उन्होंने खुद इस बात को कबूल करा कि जो स्थायी कमेटी की जो इनका वो है उसके अंदर सफाई और ये सब चीजें होती है, फिर उसमें कमी भी रह जाती है, एक्सेप्ट भी कर रहे हैं कि कमी भी रह जाती है। दिल्ली का सबसे पहला कर्मचारी कौन है जब हम सोए होते हैं और बाहर आके हमारी गली और नाली साफ करता है? मैं इनसे पूछना चाहता हूं, पंद्रह साल से एमसीडी में रहने के बाद क्या इन्होंने उस कर्मचारियों को सैलरी दी? किसने सैलरी नहीं दी? जब उसको सैलरी नहीं दी तो आप उससे सफाई के उचट्टे कैसे करते हैं? अब विषय आता है कि सफाई के लिए एक कमेटी बनने, बनानी चाहिए थी, जो शीला दीक्षित जी ने आरडब्ल्यू को मिला के एक आरडब्ल्यू के साथ कॉम्बिनेशन करवाया था कि निगम पार्षद या एमएलए से क्लब करके उस सिस्टम को डेवलप करेगा। आज तो आपके पंद्रह साल रहने के बाद आपको गलियों के कोने याद नहीं है क्योंकि आपके पास प्रतिनिधि नहीं है। जो प्रतिनिधि है भी है तो वो एमसीडी के उस बैनर के ऊपर अपना लिख देता है कि मैं मंत्री हूं और संतरी हूं। ये तो आपने दिल्ली की हालत कर दी एमसीडी के अंदर होते हुए। अब सरकार है, अब आप सरकार की देखिए, आप सरकार आम आदमी की सरकार और आम आदमी की तरह आई, लेकिन उसने आम आदमी को दिया क्या?
हम्म,
आज हम कृष्णा नगर के लिए बैठे हैं। कृष्णा नगर के अंदर एक बहुत बड़ी नेता ने भी इलेक्शन लड़ा और जो कृष्णा नगर के बीजेपी के एम एल ए थे हर्षवर्धन जी, वो आज कैबिनेट में मिनिस्टर हैं।
ठीक है सर।
उसके बाद जो लड़ी किरण बेदी जी, वो राज्यपाल है।
हम्म
और अब जो एम एल ए हैं वो डॉक्टर साहब हैं, लेकिन उनके रहते हुए गंदगी का अंबार सड़कों के ऊपर है।
हम्म ठीक है,
जो जो छोटे कैंप भी नहीं है वहां पर, कैंप का एरिया एक दूसरी अनारकली वाली बेल्ट में आता है, लेकिन खुरेजी के अंदर आप देख के आए तो आपको इतनी बद से बदतर हालत दिखेगी।
बिल्कुल बद से बदतर हालत है। लेकिन जब ये बद से बदतर हालत चंद्रमोहन जी को नजर आ रही है तो जुगल अरोड़ा जी आपको नजर क्यों नहीं आती है? विपक्ष करता क्या है?
देखो जी, विपक्ष पूरी जनता की आवाज बनकर इनके खिलाफ हमेशा कार्रवाई कर रहा है। फॉगिंग की बात मैं करूं, आज तक डेंगू मच्छर के लिए निगम ने वार्ड इक्कीस में कोई फॉगिंग नहीं करी, जबकि केजरीवाल जी के आह्वान पर हमने घर घर जाके फॉगिंग करी, जबकि दिवाली का त्योहार था, हम अपना त्योहार छोड़ के जनता की सेवा कर रहे थे केजरीवाल माननीय हमारे मुख्यमंत्री जी के आह्वान पर। मैं आपको बताऊं, कृष्ण नगर में आज जितने भी काम हुए हैं, हम
जुगल जी, रिकॉर्ड डेंगू के मामले आए थे, आप कह रहे हैं कि हमने काम किया, निगम कहती है हमने काम किया।
बिल्कुल हमने अपने यहाँ पे बिल्कुल फॉगिंग करवाई है।
हम्म
मैं आपको ये बात इनको देखना चाहिए, निगम को देखना चाहिए कि उन्होंने फॉगिंग के लिए क्या इंतजाम किया। और दूसरा मैं बताना चाहता हूं, आप निगम से मैं पूछना चाहता हूं कि कृष्ण नगर वार्ड इक्कीस में कितने काम हुए हैं, मुझे एक बार पांच साल का ब्यौरा दें।
बताइए संदीप जी, पांच साल का ब्यौरा देना है आपको, लेकिन प्लीज सर जल्दी दीजिएगा।
पंद्रह साल पंद्रह साल पंद्रह साल भाजपा की सरकार निगम में बैठी है कृष्ण नगर में, पंद्रह साल में क्या हुआ?
देखिए ये ये एक बुकलेट है, ये एक बुकलेट है जिसमें काम भी है और साथ में फोटो भी है। अगर ये इस बुकलेट को
प्रचार नहीं सर,
हाँ, हमारे
देख लेते नहीं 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 प्रचार की नहीं है,
प्रचार नहीं, प्रचार नहीं, काम बताइए, काम बताइए।
हमारे मित्र हमारे मित्र हैं संदीप जी, फोटो बहुत जल्दी खिंचवाते हैं,
प्रचार देखिए काम मैं बता देता हूँ, काम मैं काम मैं बता देता हूँ काम मैं बता देता हूँ। मल्टी लेवल पार्किंग पूरे पूर्वी दिल्ली की सबसे पहली मल्टी लेवल पार्किंग ही कृष्णा नगर में, और उसमें तीन सौ गाड़ी एक बार में आ जाती है।
बिल्कुल आती है पार्किंग।
किशन कृष्णा नगर के अंदर ही कृष्णा नगर के अंदर ही बायोमीथेनाइजेशन प्लांट है, क्योंकि कूड़ा जो जनरेट होता है और वो गाजीपुर में जाता है तो वो वहां ना जाए तो उसके लिए एक बायोमीथेनाइजेशन प्लांट है।
कृष्ण नगर के लिए इनसे पूछना, ये पार्किंग है,
कृष्णा नगर ही ऐसा वार्ड है जिसमें पांच हजार किलो जिसमें पांच हजार किलो गीला कूड़ा प्रतिदिन, वो पांच हजार किलो गीला कूड़ा, ऐसे बहुत ऐसे बात नहीं बनेगी मैडम, ऐसे बात नहीं बनेगी, मुझे काम गिनाने दीजिए, उसके बाद ये अपनी जब बारी आई बोले।
ये प्लांट की बात कर रहे हैं। मैं एक बात कहना चाहता हूं, प्लांट आज इनसे पूछो कितने महीनों से बंद पड़ा है वो प्लांट। पार्किंग की बात कर रहे हैं कृष्ण नगर की जनता की, कृष्ण नगर की। हाँ चलो,
कृष्णा नगर के अंदर ही प्लास्टिक सेग्रीगेशन का प्लांट है और हम घर घर से अभी हमने दो दो ब्लॉक्स के अंदर ऐसी योजना बनाई है जिसमें ई ब्लॉक है जहां घर घर से हम गीला और सूखा कूड़ा ले रहे हैं। गीला कूड़ा बायोमीथेनाइजेशन प्लांट में जाके
अगर आप गीला सूखा कूड़ा ले रहे हैं तो क्यों कूड़ों के अंबार नजर आते हैं सर?
अब अब आपको नहीं सुनिए,
क्यों वो कूड़े
मैं आज ही
आज से
के अंबार क्यों?
दिखाऊंगा इनकी फोटो, इनके
मैं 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 बता देता हूं, अब
चंद्रमोहन जी,
एरिया की फोटो दिखाऊंगा,
से आठ आठवें महीने
चंद्रमोहन जी वो जो कूड़े का अंबार
आज ही
सुनिए, आप
है,
लेटेस्ट फोटो
मैं मैं आपको चैलेंज करता हूँ,
कूड़े का कर पा रहे, निगम पार्षद भले ही ना देख पा रहे हो,
कूड़े
मैं
क्या आपको भी नहीं
की आज ही
मैं आपको चैलेंज
दिखाई देता?
मेरे एंड्रॉइड फोन में आज की डेट की, आज मॉर्निंग के कूड़े की फोटो दिखाऊंगा।
करता हूँ, आप आप मैं आपको चैलेंज करता हूँ, आप आप जाइए, आप आप कृष्णनगर के वार्ड की गलियों में जाइए, मैं मैं आपको लेकर चलता हूँ, आप आप कृष्णनगर वार्ड की गलियों में जाइए, आपको
मैं आपको बताना चाहता हूं, अब ये इनसे मैं पार्किंग का एक बात कहता हूं, पार्किंग के लिए एक बात कह रहा हूं। संदीप जी,
एक एक करके अगर आप बोलेंगे ना, अगर आप एक एक करके
दिखेगा जहां पहले बात
संदीप जी,
बोलेंगे तो पब्लिक
एक आदमी बोले
मैं
ज्यादा अच्छे से समझ पाएगी।
ना, एक एक आदमी
आपसे पार्किंग के बारे में पूछना चाहता हूं।
जुगल जी,
एक आदमी पहले पहले
कृष्ण नगर की,
अगर अगर एक एक करके आप
मैं अपनी बात
कृष्णा नगर की पार्किंग का मैं
बोलेंगे, एक एक करके अगर आप बोलेंगे तो आप
ऐसे काम नहीं चलेगा,
आपको बताता हूं मैडम।
देखिए, एक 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 एक
आप पहले मुझे बोलने दीजिए ना, मैं अपनी बात तो पूरी कर लूं।
हाँ हाँ,
एक एक करके बोलेंगे तो सुन पाएगी पब्लिक।
मैंने मैंने क्या काम किया मैं बता, देखिए आज से आज से आठ नौ महीने पहले तक क्या था, जितने भी खत्ते थे उनमें कूड़ा रात को उठता था ग्यारह बारह बजे, तो पूरे खत्ते सड़कों तक फैले रहते थे, लोगों को गंदगी दिखती थी। आज मैं आपको चैलेंज करता हूं, आप जाके देखिए, हमने दो खत्ते वहां बंद करवा दिए, सी ब्लॉक और डी ब्लॉक का। उसके अलावा जितने भी खत्ते हैं दोपहर को बारह एक बजे तक जीरो हो जाते हैं। उसका रीजन ये है कि पहले ओपन ट्रक चलते थे, अब आठ नौ महीने पहले क्लोज ट्रक लेकर आए, कॉम्पैक्टर ट्रक, वो दिन के अंदर ही कूड़ा उठा के वहां पहुंचाते हैं। आज हर गली के अंदर टिप्पर जाता है, अगर जुगल जी बैठे हैं जो वहां रहते हैं, अगर ये बोले नहीं जाता, हफ्ते में सातों दिन, हफ्ते में सातों दिन और डेली जाता है।
जुगल जी के पास जाऊं उससे पहले उससे पहले चंद्रमोहन जी के पास जाऊंगी। कूड़े की कितनी सफाई हुई इसका ब्यौरा तो संदीप जी दे रहे हैं, लेकिन चंद्रमोहन जी, अनऑथराइज्ड पार्किंग एक बहुत बड़ी समस्या है कृष्णानगर के लिए। कहीं भी गाड़ियां खड़ी रहती हैं, कहीं भी साइकिल, यहां तक कि रिक्शा होकर नहीं निकल पाते हैं सर कृष्णानगर से।
देखिए रचना जी, मैं आपसे एक अपील करूंगा कि आज जो डिबेट है ना, ये तर्कफुल होनी चाहिए, चहचहबाजी नहीं होनी चाहिए।
हम्म
अगर तीनों खड़े हैं तो आज कृष्णानगर को दिखना चाहिए कौन किसकी बात कर रहा है। दम है तो उस तरह से बात करिए।
तथ्य रखिए ना सर, तर्क रखिए।
देखिए विषय विषय कहां आता है। देखिए दोनों प्रतिनिधि बैठे, एक प्रतिनिधि वो जिसकी सरकार है
मैं एक बात बताना चाहता
एक
और एक
हूँ, संदीप जी
एक बार सुन लीजिए,
प्रतिनिधि वो है जिसकी सरकार पंद्रह साल से है।
ने,
ठीक है।
मैं बड़ा क्वेश्चन पैदा कर रहा हूं आपके सामने।
मैं
पंद्रह साल पहले के सिस्टम के अंदर जब शीला दीक्षित जी की सरकार थी तो एम एल ए का फंड सिर्फ डेढ़ करोड़ हुआ करता था और आज का फंड देखिए कितना बड़ा है, उसके अंदर कॉर्पोरेटर का फंड पचास हजार रुपए था।
हम्म
और उस समय की दिल्ली, उस समय का कृष्णानगर आप देखिए और आज के उस टाइम बदलने के बाद को टाइम देखिए।
नहीं नहीं कृष्ण नगर की कभी कोई सुविधा के बारे में नहीं कह सकते।
अब विषय आता है क्या, जब इतना बड़ा करप्शन फंड में आप सरकार और भाजपा करती है और लिप्त होती है उसके अंदर एम सी डी के अंदर, और नूरा
आप कृष्ण नगर नहीं रहते, वार्ड किसी के बारे में नहीं जानते कि
बताइए कौन सा करप्शन,
कुश्ती का खेल खेलते हैं।
देखो मैं मैं एक मिनट
कौन सा करप्शन? चंद्रमोहन जी, करप्शन की आप बात करें, बताइए पब्लिक को कौन सा करप्शन है, कहां करप्शन है?
देखिए सबसे बड़ा सबसे बड़ा सबसे बड़ा करप्शन रचना जी, जो एम सी डी के कर्मचारियों को सैलरी ना देना और अनऑथराइज तरीके के साथ पार्किंग के पैसों का आवंटन करना।
हम्म हम्म
एक पार्किंग बनने की मेरे मित्र निगम पार्षद है, हवाला दे रहे हैं। कृष्णा नगर दिल्ली का हब है और पूर्वी दिल्ली का एक सेंटर है। मेरे मित्र शायद कृष्णा नगर जो एसोसिएशन है उसके भी कुछ व्यापार मंच के अध्यक्ष हैं।
अध्यक्ष,
मैं इनसे पूछना चाहता हूं, उसकी व्यापारियों की जो उनको असुविधा होती है पार्किंग की, कूड़े की, करकट की, आपकी सरकार है, आपके एम एल ए हैं, क्या आपने उसके कोई निवारण करा?
ठीक है,
जहां गलियों के ऊपर अनऑथराइज कब्जा है उसका आपने निवारण करा?
ठीक है। संदीप जी से जवाब लेने से पहले जुगल जी का कमेंट।
क्योंकि आप सत्ता में भी हैं और मित्र बैठे हैं, इनसे तो
मैं मैं
मैं मैं जवाब लेने आऊंगी सर आपके पास, जुगल जी का एक कमेंट ले लेते हैं।
पूछना ही ये तो करप्शन में इन्वॉल्व है ही है।
जुगल जी,
देखिए, अभी मेरे मित्र निगम पार्षद संदीप जी ने कहा पार्किंग, मैं पार्किंग कृष्ण नगर में बनी, लेकिन बाहर वालों के लिए बनी।
हम्म
आप जाके देखिए कृष्ण नगर वालों को पार्किंग नहीं मिलती। जहां तीन हजार रुपए का रेट है पार्किंग का, वहां पे आठ आठ हजार रुपए, छह छह हजार रुपए मांगता है। आप खुद जाके जमीनी सर्वे करें। दूसरा, प्लांट की बात कर रहे हैं, इन्होंने गीता कॉलोनी में वो प्लांट लगाया था, वो प्लांट आज कई महीनों से बंद पड़ा है। इनसे पूछा जाए वो क्यों बंद पड़ा है। दूसरा, कूड़ा कूड़े खत्ते के कूड़े की बात कर रहे हैं, खत्ते के कूड़े की, मैं आपके चैनल के माध्यम
एक के बाद एक आरोप आरोप दागे जा रहे हैं, जवाब दीजिए। प्लांट बंद, जिस प्लांट का प्रचार कर रहे हैं वो प्लांट बंद क्यों है संदीप जी?
ये तो देखिए ये इसको गलत बोल रहे हैं।
मैं आपको कूड़े की बात कर रहे हैं, ये अभी मेरी बात पूरी नहीं हुई, कूड़े की खत्ते की बात कर रहे हैं।
मैं
आज बी ब्लॉक जो रेजिडेंस एरिया है, इनका निगम का स्कूल इनके पीछे है कूड़े खत्ते के, और वहां का आज का मॉर्निंग का मेरे एंड्रॉइड फोन में आ जाएगा कि आज का डेट और समय कितने बजे मैंने ये वीडियो ली है। वहां पे बकायदा आपको दिखेगा कूड़ा पड़ा है।
हम्म
ये तथ्य झूठ बोलना, राजनीति झूठी करना, आप ऐसा ना कहे कीजिए। जनता के लिए, आपको जनता की सेवा के लिए भेजा, आप कृष्ण
चलिए
देखिए मैं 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 इसका
नगर में जनता की सेवा
बताइए
जवाब देता हूँ, मैं इनका जवाब
कीजिए।
बताइए संदीप जी, बताइए।
जब आपको पता है निगम का सारा काम जनता के लिए है और जनता के से आप दूर रहकर उनका एक काम नहीं कर रहे क्षेत्र में।
हम्म बताइए संदीप जी।
देखिए देखिए सबसे पहली बात यह है कि जो मल्टी लेवल पार्किंग है उसके अंदर जो गाड़ियां कृष्णा नगर की हैं, दूर से आके दस किलोमीटर से कोई गाड़ी खड़ी नहीं करेगा। दो हजार रुपये उसका, दो तीन सौ।
उसमें कितनी गाड़ियां भाजपा की खड़ी होती हैं ये बताइए, कितने गाड़ियां भाजपा के अपने बंदों की
पार्किंग मार्केट वालों को नहीं मिल रही, लोकल आदमी पार्क नहीं कर पा रहा।
ये आप आप गिन के
सीधा सिर्फ
खड़ी होती है,
बताओ ना, आप
सिर्फ सिर्फ
कितने कितनी गाड़ियां
आप गिन के बताओ, ये
निगम पार्षद के कहने
रेसिडेंशियल वेलफेयर
बात ही नहीं करने दे रहे।
पे
राजनगर की खड़ी होती है?
देखिए ऐसे बात नहीं होगी।
गाड़ियां खड़ी हो पा रही है।
क्या आर डब्ल्यू ने
मेरा मेरा
वहां पे इतना ज्यादा
किसी किसी निजी को
ये कहना है
भ्रष्टाचार है।
आपने पार्किंग के लिए इन्वॉल्व करा?
सर्वे करके देखिए, एक आम नागरिक बनकर बात करके देखिए कि आप पार्किंग में जाके देखिए क्या हाल चल रहा है।
पार्किंग बन गई तो उसमें इन्हें दिक्कत है, पार्किंग नहीं बनती तब दिक्कत है। कृष्ण नगर के अंदर तीन पार्किंग है, इन्हें पता ही नहीं है।
जनता रो रही है कृष्ण नगर में।
कृष्ण नगर के अंदर तीन पार्किंग है और उसमें कम से कम एक हजार गाड़ी है।
आज पंद्रह साल में बदलाव का समय आया, जनता ने आज इतना समर्थन दिया हमें।
मुझे बताइए दिल्ली की परिवहन व्यवस्था की ऐसी तैसी की हुई है, हर घर में आज चार चार छह छह गाड़ी है, क्योंकि दिल्ली के अंदर सार्वजनिक परिवहन व्यवस्था नहीं है। आप सोचते हैं कि हजारों गाड़ियां लोग खरीद ले तो कहां खड़ी करने की जगह।
पार्कों की बात कीजिए, पार्कों में लिखा जाता है।
अगर जमीन अगर जमीन अगर जमीन नहीं होगी अगर जमीन नहीं होगी आप पार्किंग नहीं बना सकते।
मैं अब आपको दूसरी तस्वीर दिखाता हूं इनके एरिया के काम की।
मेरे आने के बाद दो तीन तीन पार्किंग बनी है, एक मल्टी लेवल पार्किंग बनी है, एक मल्टी लेवल
पार्क का गीता कॉलोनी दस ब्लॉक पार्क में लिखा जाता है, बड़ी शर्म आती है।
कृष्णा
वहां लिखा
पार्किंग
नगर में
जाता है, वहां पे
बनी है, तीन नई
कृष्णा नगर में एक
फूल,
पार्किंग तो मैंने बनाया।
छत्र एक छत्र कब्जा एक छत्र कब्जा भारतीय जनता पार्टी का रहा है।
देखिए ऐसे ऐसे नहीं होगा, ऐसे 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 नहीं चलेगा, ऐसे नहीं चलेगा।
संदीप जी
पार्क में ये लिखा जाता है फूल तोड़ना मना है।
आप बात सुनिए, जो बायोमीथेनाइजेशन प्लांट है,
जवाब सुन
इनसे पूछो फूल होंगे तो तोड़ेंगे,
बायोमीथेनाइजेशन प्लांट में सुबह मेरे साथ चलिए, वो देखिए बायोमीथेनाइजेशन प्लांट वो चल रहा है और
सुनिए सुनिए सुन सुन तो लीजिए सुन तो लीजिए संदीप जी, बोलिए।
नहीं चल रहा। आज की रिपोर्ट मेरे पे वीडियो है, वीडियो है sir, वीडियो आज मैं लोकल वीडियो बनवा के लाया हूं, इनके कर्मचारी की वीडियो लाया हूं, आज मैं खुद जाके वीडियो लाया हूं और वो बता रहा है कितने दिन से नहीं चल रहा।
लगातार चल रहा है। Corona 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 के टाइम में, Corona Corona इन्हें पता ही नहीं है, Corona के टाइम पे Corona के टाइम पे कर्मचारी नहीं थे, जिसके चक्कर में बंद रहा, उसमें कल्चर डेवलप हो रही है, उसकी सफाई कर दी गई है, उसकी सफाई कर दी गई है।
अरे सर मेरे से लीजिए, मैं तथ्यों पे बात करता हूं, मैं काम की बात करता हूं।
उसके साथ प्लास्टिक सेग्रीगेशन प्लांट है।
हम्म
अगर ये नई चीजें लगी हैं तो ये निगम नहीं लगाई है, इन्होंने नहीं लगाई।
चंद्रमोहन जी चंद्रमोहन जी ये
और और जहां तक जहां तक
ये राजी,
इस इस डिबेट में ठीक है
जहां चंद्रमोहन जी ने बात की,
ये प्लांट की बात कर रहे हैं, उसमें
ठीक ठीक
चंद्र चंद्रमोहन जी ने बात की,
बाकायदा कहा जा रहा है कि इन्हें दिखाना चाहता हूं कि उसमें
ठीक
फंड की बात की, चंद्रमोहन जी ने फंड की बात की।
बोल रहा है कई महीनों से प्लांट बंद है और इधर
पिछले पांच साल
ठीक है सर,
पैसे नहीं दिए जा रहे।
में निगम के
मैंने आप दोनों की बात सुन
निगम
निगम पार्षद को
ली, मैंने
पार्षद जी आप झूठ बोलने
तीस लाख रुपए
मैंने आप दोनों की बात सुन
के अलावा
निगम।
ली।
कोई काम नहीं करते,
देखिए
संदीप जी
सिर्फ
ऐसे तो बात होगी नहीं,
प्लीज
किताबें बना के
सिर्फ झूठ
एक मिनट,
फोटो खिंचवाना फोटो खिंचवाना यही काम है
बोलना। दस बीस करोड़ रुपया, बीस
ठीक है ठीक है सर,
क्षेत्र में।
बीस
मैं
ठीक है, आप
करोड़
आपको
आप दोनों को ही आप दोनों को ही
रुपया एक
इतनी तथ्यों पे बात करूंगा,
सर,
बीस करोड़ रुपया एक विधायक को
इनका कर्मचारी बोल रहा है बकायदा,
इस तरह से
दिल्ली सरकार
मैं आज जाके मॉर्निंग की
पब्लिक को समझ नहीं आएगा सर।
के एक विधायक को दिया
फोटो
पब्लिक को
जाता है,
लेके आया हूं।
पब्लिक के बीच में पब्लिक के बीच में आप जवाब देखिए, ये मंच हम आपको इसलिए दे रहे हैं ताकि पब्लिक के बीच में आप अपने काम को रख पाए, समस्याओं को उठा पाए।
उस बीस करोड़ की यूटिलाइजेशन क्या है ये बताएं।
लेकिन इस तरह से अगर आप बोलेंगे तो कुछ समझ नहीं आएगा।
देखिए मैं ए, एक आदमी को बोलने दीजिए ना, एक व्यक्ति को बोलने दीजिए।
ये जो एक, एक बिल्कुल यही मैं कहना चाह रही हूँ।
जब मैं अपनी बात कर रहा हूं, किशन नगर के अंदर आज आज चार
देखिए चंद्रमोहन जी चंद्रमोहन जी इस डिबेट में जो नूरा कुश्ती बीजेपी और Aam Aadmi Party के बीच में देखने को मिल रही है, यही सदन में भी होती है, यही जनता के बीच में भी होती है। Congress कहां रहती है?
देखिए, ये मिला मिली भगता नूरा कुश्ती है। Congress कहां रहती है? ये Congress आज सवाल दिल्ली की जनता इन दोनों से पूछ रही है कि जो डेवलपमेंट शीला दीक्षित के टाइम पर एमसीडी के अंदर और दिल्ली सरकार के द्वारा करी गई थी, मैं पूछना, दोनों प्रतिनिधि मेरे पास बैठे हैं।
हम्म
हॉस्पिटल कृष्णा नगर में किसने बनाया? डॉक्टर वालिया ने बनाया। कम्युनिटी सेंटर किसने बनाए? डॉक्टर वालिया ने बनाए। दो विधानसभा किसान डॉक्टर वालिया की आती थी।
गलत है।
उसके बाद डॉक्टर साहब हर्षवर्धन जी के रहते हुए सिर्फ बना तो बना क्या, एक चौक बना। चौक बनने के बाद वहां पर पानी की सप्लाई तक नहीं है। आप देखिए कृष्णा नगर की गोंडली वार्ड, साउथ अनारकली, वो बेल्टें हैं जिन बेल्टों के अंदर पानी साफ नहीं आता और सीवरेज की हालत तो ऐसी है कि सीवरेज के अंदर आप जाएंगे तो रचना जी आप पैर नहीं रख पाएंगे, इतने बुरा। कोंडली गांव में चले जाइए आप, कोंडली गांव के अंदर उन्होंने इतना सत्यानाश कर रखा उस वार्ड का, उसके अंदर पानी की निकासी की सीवरेज की पाइप बदले हुए कई साल हो चुके हैं, जबकि पानी की पाइप को
हम्म
पानी की लाइनें आज केजरीवाल जी ने बहुत सारी बदलवाई है।
शीला दीक्षित के टाइम पर एम एल ए फंड के द्वारा बदला गया था। बीस साल के बाद जो घर पचास गज का था वो पांच मंजिल बन गया।
एक कंप्लेंट एक कंप्लेंट पानी की आप मुझे लाकर
जिस घर के अंदर चार आदमी
जुगल जी सुन लीजिए,
दीजिए।
रहते थे उसके अंदर चार फैमिली आ गई।
जुगल जी सुन लीजिए। हम्म
पानी का और सीवरेज का लोड, क्या मैं पूछना चाहता हूं, एम एल ए का फर्ज नहीं बनता?
हम्म
निगम पार्षद को चलो एक मैं एक तरफ से गैप दे दूंगा क्योंकि बजट कम है, लेकिन निगम पार्षद की सेंटर के अंदर हुकूमत है, एम एल ए के पास क्यों नहीं होता?
चंदा जी, आप कृष्ण नगर के बारे में कुछ नहीं जानते, गोंडली वार्ड के बारे में कुछ नहीं जानते, आपको पता ही नहीं कितनी पाइप डल
एम एल ए का बजट सिर्फ चेहरे को चमकाने और एडवर्टाइजमेंट के लिए होता है। आप
जुगल जी
रही है।
सिर्फ अपना पैसा
जुगल जी इस तरह से इस
मैं आपको फोटो
एडवर्टाइजमेंट में खर्च
तरह से एक
दिखाता हूं,
करते हो, उसके सिवा कुछ नहीं।
दूसरे के पाले में अगर आप लोग गेंद फेंकेंगे कि ये तो निगम की जिम्मेदारी है, निगम की तरफ से कहा जाएगा ये तो क्या राज्य सरकार की जिम्मेदारी है, तो काम कौन करेगा?
देखिए संविधान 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 के संविधान के हिसाब से संविधान के हिसाब से सबकी जिम्मेदारियां फिक्स है
ये देखिए निगम का नाला है, मैं आपको दिखा रहा हूं, और उसका ढक्कन टूटा हुआ है बी ब्लॉक का। कोई निगम पार्षद ने ये ढक्कन चेंज नहीं कराया आज
ठीक है,
और एक एम एल ए को बीस करोड़ रुपए के करीब
इतने दिन से। जनता रो रही है निगम के काम को। मैं
एक
और सारे
चाहता हूं
बार संदीप जी कुछ कह रहे हैं, सुन लीजिए एक बार।
पूरे मैं मेरी मेरी बात सुन लीजिए। निगम जो पार्षद है, जैसे मैं जब पार्षद बना पूरे पांच साल में तीस लाख रुपए मिला, लेकिन जब मैं विधायक को कंपेयर करता हूं तो विधायक को मिनिमम पंद्रह से बीस करोड़ रुपए एक साल में मिलता है। और वो बताइए कि वो पैसा कहां लग रहा है, भ्रष्टाचार कहां हो रहा है? भ्रष्टाचार वही होगा ना जब पैसा है। जब हमारे पास पैसा नहीं, भ्रष्टाचार क्या करेंगे? मैं उसके अलावा आपको बताना चाहता हूं कि इन सारी सारी विषमताओं को ले मैंने अपने अपने वार्ड में दो चार मंजिली नए स्कूल बनाए हैं, अगर ये मना करें नहीं बनाए।
भ्रष्टाचार की बात कर रहे हैं,
उसके अलावा जो है मल्टी लेवल पार्किंग के साथ साथ तीन नई पार्किंग हमने डी डी ए से जगह लेके वो डेवलप की है। बताए कि बताए कि साई मंदिर के साथ पार्किंग नई बनी कि नहीं बनी, बताए कि
स्कूल,
ठीक है, इस, इसके साथ इसके
सफेदा बस्ती में नई पार्किंग चल रही है कि नहीं चल रही।
हाँ
साथ एक सवाल,
तो कोशिश कोशिश
पार्किंग चल रही है, वहां पे लोडिंग अनलोडिंग का काम हो रहा है, इनको पता है लोडिंग अनलोडिंग की जा रही है।
इसके साथ एक सवाल एक सवाल मैं और जोड़ रही हूँ। जुगल जी सुनिए, जुगल जी, ए, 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 जुगल जी, इन, इन सभी इन सभी सवालों का जवाब
गांधीनगर के लिए पार्किंग बनाई है, जनता के लिए पार्किंग नहीं बनाई।
जितने जितने
दीजिएगा। लेकिन
आप ग्राउंड पे बात
रिसोर्सेज
एक सवाल
करें।
मिलेंगे और
एक सवाल जुगल जी मैं और जोड़ रही हूँ, इन्हीं सवालों का आप जवाब दीजिएगा जो संदीप जी कह रहे हैं, लेकिन एक सवाल और मैं जोड़ रही हूँ, क्यों स्टेट में क्योंकि आप हैं तो आप यही कहते हैं कि केंद्र कॉपरेट नहीं कर रहा, वही आप अब एमसीडी के साथ कर रहे हैं, आप निगम को कॉपरेट नहीं कर रहे, तो बताइए आप कटघरे में क्यों ना खड़े हो?
देखिए, जो ये कह रहे हैं विधायक द्वारा फंड पे, आप कृष्ण नगर में जाइए, एक एक सड़क बनाई गई है। जो भी निगम फंड की भी जो सड़कें थी, जो निगम पार्षद जी ने नहीं काम करा, वो भी काम हमारे विधायक जी ने अपने फंड से करवाया। और मैं आपको बताना चाहता हूं, वहां की जनता से जाके पूछिए, आज जितनी सीवर लाइन और पानी की लाइनें चेंज हो रही हैं, आज तक पहले कभी नहीं हुई।
कुछ नहीं है। गंदा पानी हर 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 नल में गंदा
झूठ बोलना इनका काम है, क्योंकि
सर तो आप आप
पानी,
इनको पता ही नहीं है इनके बारे में।
निगम का आप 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 सुनिए,
मैं इनसे पूछना चाहता हूं, पार्कों की हालत कैसी है,
गंदा पानी,
एडवर्टाइजमेंट एडवर्टाइजमेंट में
जहां स्वास्थ्य के लिए लोग
गंदा
एडवर्टाइजमेंट में
जा रहे हैं, वहां पे क्या
गंदा पानी
पब्लिसिटी
लिखा है?
लगातार आ रहा है।
मैं आज के आज
में इतना फंड जाता है, आप निगम का फंड बढ़ा क्यों नहीं देते? पब्लिसिटी का फंड थोड़ा सा कम करके
देखिए मैं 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 बताता
देखिए,
निगम का बढ़ा क्यों
हूँ,
निगम को जब फंड
नहीं देते?
निगम
देते हैं, निगम क्या करती है मैं
रचना जी
जी
आपको बताता हूं। एक ब्यूटिफिकेशन के लिए पैसा लेकर आती है, पेडेस्टल रोड लाल क्वार्टर के लिए करती है, उस ब्यूटिफिकेशन का पैसा खा
चलिए बता, बताइए चंद्रमोहन जी। ठीक है,
देखिए,
जाती है। उसके बाद मैं पूछना चाहता हूं, वो ब्यूटिफिकेशन का पैसा कहां गया? वहां की टेबलें कहां गई,
बताइए चंद्रमोहन जी।
रचना जी,
वहां के गमले कहां गए, वहां की डेकोरेशन कहां गई?
एक, एक,
इल्जाम, इस पार्टी को इल्जाम लगाने का, अगर ये अगर ये
करोड़ों रुपया ब्यूटिफिकेशन के नाम से खा गए लाल क्वार्टर के।
एक
सत्तर
ठीक है, संदीप जी का
आप
है
इनको इनकी आवाज
जवाब
पूछो तो सही,
बंद करवाइए, चचा चचा कर रहे हैं, डिबेट नहीं कर रहे हैं।
एक एक प्लीज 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 बोलिए जी,
देखिए रचना जी, दो पार्टी के अनुबंध है, तीसरा Congress से मैं चंद्रमोहन शर्मा हूं। कोई भी जहां जहां पे भी एरिया होता है उस एरिया के अंदर जनता की कुछ और समस्या होती है। ये मुर्गा मंडी नूरी कुश्ती का केस खेल नहीं चाहिए कृष्णा नगर को। आप मुझे बताइए कितनी विधवा पेंशन आपने बांटी एमसीडी के थ्रू भी और आप सरकार के अंदर? हम पेंशन देते थे, पेंशन का हमारा रिकॉर्ड है पंद्रह से बीस हजार रुपए का उस एरिया के अंदर, लेकिन इन्होंने आने के बाद आप सरकार ने वो विधवा पेंशन भी बंद करी, उन पेंशनों को भी बंद करा।
सुन लीजिए सर, सुन लीजिए,
और दूसरे विषय पे आइए, देखिए एक इस ये एरिया की बनावट क्या है कि एक कृष्णा नगर विधानसभा एरिया है, उसके अंदर चार वार्ड है। एक वार्ड कृष्णा नगर जो है पूरा अच्छा वार्ड है, जिस वार्ड को आप कह सकते हैं हार्ड है वो जमुना पार का। उसके बाद अनारकली आ जाइए, उसके बाद गीता कॉलोनी आ जाइए, और गीता कॉलोनी के बाद आप आ, उसके अंदर चार वार्ड उसमें आ जाइए।
नहीं, उसका डिस्कशन करो आज सिर्फ कृष्ण नगर
चार वार्ड के अंदर निगम के अंदर पंद्रह साल से बीजेपी है, उसके बाद एमसीडी का कब्जा करने के बाद आप सरकार है। मैं पूछना चाहता हूं, मुझे दोनों मित्र साफ गोई के साथ बिना तूतू मैं नूरा कश्ती के बता दें, मुझे आप पांच डेवलपमेंट ऐसी दिखा दीजिए कृष्णा नगर की जिसकी सांचा और ढांचा कृष्णा नगर विधानसभा का बदला हो और चार निगम पार्षद का बदले। जो आप तूतू मैं मैं कर रहे हो ये सब Congress की देना और Congress के टाइम के ऊपर की देना है।
चलिए
या जो कुछ करा एक पुराने विधायक से हुआ, आपने करा क्या मुझे उसको गिना दीजिए। मेरे मित्र निगम पार्षद है,
मुझे
बताइए,
ये जो पार्किंग की बात गिनवा रहे हैं उसके बाद अंबार के अंदर जो प्रॉब्लम है उसका इन्होंने क्या निवारण करा? स्कूलों के ढांचों की जो बात करी उसके अंदर सिर्फ आपने दीवारों पे पेंट करा, दीवारों को पेंट करने के बाद आप स्कूलों के अंदर
आपको पता ही
चलिए
जाओगे
स्कूलों
दिल्ली दिल्ली
टैक्स
में क्या हो रहा है,
जवाब दीजिए संदीप जी, जवाब
के अंदर,
स्कूलों में क्या हो रहा है
दीजिए।
ये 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 प्रॉब्लम है इनकी।
आपको पता ही नहीं है।
मुझे मुझे तीस सेकंड दीजिए,
सर, आपने कुछ काम ही नहीं करा।
मैंने मुद्दों की बात करी, मैंने तू तू मैंने नहीं करी है।
ऐसे आपकी पंजाब पंजाब गवर्नमेंट डेलीगेशन देंगे स्कूलों को देखने नहीं,
आप कहां पंजाब जा रहे हैं? आप आपको दिल्ली नहीं संभाली जाती, आप
मुझे
आपको पता ही नहीं है।
पंजाब कहां
तीस तीस
चलिए
जाएंगे?
सेकंड
आपको
अब अब जवाब
अरे दिल्ली में
के बारे में
जवाब तो सुन लीजिए सर,
वो पंजाब में भैंसने वाले
मुझे
आपने सवाल उठाया,
जाते।
आप देखो, दिल्ली
मुझे तीस तीस सेकंड
सवाल उठाया तो जवाब तो सुनिए।
की जनता Congress को नहीं पूछ रही, ना Congress की तरफ ध्यान दे रही है। और निगम में ये कोई जनाधार नहीं है इनका,
हमारा जनाधार कम जरूर है, हमारी आवाज बुलंद है। हम
मुझे
ये जमीन खो चुके हैं
हाशिए में
जुगल जी,
इसलिए रो
जीरो जरूर है,
जुगल जी सुनिए, जुगल जी
रहे हैं। इनको पता है
जीरो के आंकड़े से सौ बनता है जुगल जी।
सर आ,
मुझे
दिल्ली में
आप
हम अपनी जगह खड़े
तीस तीस सेकंड दे दीजिए,
सर सुनिए,
और आवाज लेके खड़े
दिल्ली
जुगल जी एक मिनट
हैं।
में जितना काम, दिल्ली में दिल्ली में
एक मिनट, जुगल जी जुगल जी संदीप जी, एक तो मैं फिर से आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगी सर, फिर से रिक्वेस्ट करूंगी क्योंकि समय बहुत कम है मेरे पास सर, प्लीज अपनी अपनी बात अपनी अपनी बात अपने अपने टाइम पर ही रखिए।
मुझे मुझे तीस सेकंड दे दीजिए, मुझे तीस सेकंड मुझे मुझे तीस तीस सेकंड दे दीजिए, तीस सेकंड दे दीजिए,
दूसरा दूसरा सर एक सेकंड, इस तरह के इस तरह से अगर आप रखेंगे तो आप अपना रिपोर्ट कार्ड जनता के बीच में नहीं दे पाएंगे।
मैं कह रहा हूं जी, आप
मैं आऊंगी जुगल जी आपके पास, पहले संदीप जी की बात सुन लीजिए, बोलिए।
मुझे तीस सेकंड दे दीजिए प्लीज। देखिए देखिए किशन नगर के अंदर जो सफाई व्यवस्था है उसमें हमने आमूलचूल परिवर्तन किया। हर घर से टिप्पर सुबह जाता है और लगातार हफ्ते में सातों दिन जाता है, घर से कूड़ा इकट्ठा करता है। आज साठ प्रतिशत कूड़ा हम टिप्पर से उठवाते हैं। दूसरा, जो ढलाव घरों के अंदर कूड़ा रात तक पड़ा रहता था, आज दोपहर को बारह एक बजे तक साफ हो जाता है। जो ढलाव घर सात थे आज वो पांच रह गए हैं। इसके अलावा अगर आप शिक्षा की बात करते हैं, मेरे यहाँ दस स्कूल थे, उनमें से आठ बिल्डिंग बहुत बढ़िया थी, दो टूटी हुई थी। मैंने पैसे सैंक्शन करवा के आज चार चार मंजिली दोनों स्कूल तैयार, एक तैयार हो गया, दूसरा तैयार हो रहा है। जहां तक पार्किंग की व्यवस्था है, पहले सिर्फ एक पार्किंग होती थी, आज तीन सरफेस पार्किंग है और एक मल्टी लेवल पार्किंग है। उसके अलावा जो सड़कों पे पानी का छिड़काव डेली होता है, हमारे जो टैंकर्स हैं पोल्यूशन को कम करने के लिए सड़कों पे पानी का छिड़काव करते हैं। जुगल अरोड़ा जी का जहां ऑफिस है, उस मार्केट के प्रधान है, उस मार्केट में भी सोमवार को सुबह मैकेनिकल स्वीपर मशीन महीन डस्ट भी वहां से उठाती है, जिससे कि डस्ट और पोल्यूशन का लेवल कम हो।
ठीक है सर,
और स्ट्रीट लाइट जो आज से पहले पुरानी पीली लाइट्स होती थी और बहुत सारी लाइटें बंद थी, आज एक एक स्ट्रीट लाइट जल रही है और वो भी एल ई डी में
झूठ
लेकिन संदीप जी संदीप जी सुनिए, संदीप जी सुनिए,
कन्वर्ट कर दिया, और वो भी एल ई डी में कन्वर्ट कर दिया।
आप संदीप जी खत्म कीजिए बात, मैं अब आपसे इनसे सवाल करना चाहता हूं कुछ।
आप कहते हैं आप कहते हैं आपने चमकाया है। एक जुगल जी, मैं आऊंगी जुगल जी, मैं बिल्कुल आपको मौका भी दूंगी, लेकिन यह इन कामों को संदीप जी आप गिनवा रहे हैं, Aam Aadmi Party अपने आप को गिनवाती है।
हाँ,
जुगल जी को मैं जुगल नहीं सुनिए, जुगल जी के पास मैं जाऊं और आप ही से जुगल जी रिएक्शन लूंगी, लेकिन आप बार बार कह रहे हैं कि Congress को कोई पूछ नहीं रहा।
तो गिनवाए ना वो,
बीते विधानसभा चुनाव में तो आप ही सबसे ज्यादा Congress को पूछ रहे थे, गठबंधन के लिए आप ही उतारू थे।
नहीं, कोई हम गठबंधन नहीं कर रहे, ये मुद्दा पार्टी का है।
नहीं नहीं आप ही उतारू थे सर।
मैं आपसे निगम के मुद्दे के बारे में बात करना चाहता हूं, अपने क्षेत्र के विकास के बारे में बात करना चाहता हूं, क्षेत्र के काम के बारे में। एल ई डी, जितनी एल ई डी लाइट आज विधायक फंड से विधायक जी के उससे लगवाई जा रही है क्षेत्र में, ये झूठ बोल रहे हैं।
जीरो जीरो, झूठ झूठ बोल रहे हैं, बिल्कुल झूठ बोल रहे हैं।
अभी अभी मेरे पे फोटो है, मेरे पे एक एक फोटो है, अभी मैं आपको फोन मिला के बता सकता हूं, ये झूठ बोल रहे हैं क्योंकि इनका काम झूठ है।
जितनी स्ट्रीट लाइट्स है, देखिए मैं इसमें क्लैरिफिकेशन, ये झूठ नहीं चलने देगा, बिल्कुल झूठ बोल रहे हैं।
अभी आप आप सुनिए
एक लाख सोलह हजार लाइटें एल ई डी की,
चंद्रमोहन जी बताइए,
सुनिए सुनिए,
मेरे झूठ है, झूठ है।
चंद्रमोहन जी बताइए, विधायक काम कर रहे हैं
पार्क में पार्क मैं आपसे
सारी लाइटें
या पार्षद काम कर रहे हैं?
इनसे काम पूछना चाहता
एक
सारी लाइटें
हूं, आप
मिनट
निगम ने चेंज की है,
प्लीज प्लीज मुझे काम बता दीजिए,
चंद्रमोहन जी बताइए, मेरे पास समय कम है सर,
सारी स्ट्रीट
पार्कों के लिए क्या
मैं आपको आप तीनों को
लाइट निगम ने चेंज
किया,
तीस तीस सेकंड दूंगी,
की, इनका काम ही नहीं है स्ट्रीट लाइट।
नालियों के लिए क्या किया, कितनी क्षेत्र में नाली बनाई, जल भराव के लिए इन्होंने क्या किया, इन्होंने क्षेत्र की सफाई के लिए क्या किया।
आखिरी तीस तीस सेकंड आप तीनों को दूंगी। चंद्रमोहन जी, चंद्रमोहन जी ये बताइए,
हाँ, सफाई वाले डंपर उठाने वाले आते
अगर ये समय देंगे मैं हर चीज का जवाब दूंगा,
बताइए चंद्रमोहन जी।
हैं, वो प्राइवेट में क्या बोलते हैं, ये
बताते ही नहीं फिर तो।
ठीक है ठीक है
कूड़ा प्राइवेट है या सरकारी है। अब उन्हें ये बताना पड़ता है ये घर का कूड़ा है भैया उठा जा, वो पैसे लेके जाता है।
ठीक है सर, समस्या ये है, समस्या ये है कि आप जब चुनाव आ गए हैं तब आप भी पूछने आए हैं कि किया किया।
इनको पता नहीं क्षेत्र में कितना भ्रष्टाचार हो रहा है।
जब काम पांच साल नहीं हो रहा था तब आप भी नहीं थे, तब आप भी नहीं काम करवा रहे थे। अब जब चुनाव आए तब आप पूछ रहे हैं आपने क्या किया, तब से आपने भी आवाज नहीं उठाई थी सर।
भ्रष्टाचार जितना निगम में आज कृष्ण नगर में हो रहा है, किसी क्षेत्र में नहीं हो रहा।
जुगल जी, पांच पांच साल आपने भी आवाज नहीं उठाई।
आप लाल क्वार्टर जाके देखिए, रेड़ी पटरी पूरी तरह से घिरी पड़ी है,
चंद्रमोहन जी जल्दी बोलिए सर, चंद्रमोहन
अरे
लोगों को पैदल
जी
रचना जी ऐसे बात नहीं होगी,
चलने का रास्ता नहीं है।
रचना जी,
एक ही आदमी बोलता जा रहा है बार बार।
बोलिए
देखिए रचना जी,
हाँ
चंद्रमोहन जी।
क्या है कि कुछ मेरे दोनों मित्र जो हैं वो शायद ये सोच रहे हैं कि गली के नुक्कड़ के अंदर हमें भाषण देना है। आप टीवी के अंदर है और जनता देख रही है आपको, देश भी देख रहा है, दिल्ली भी देख रही है, कृष्णानगर भी देख रहा है। सभ्यता का प्रमाण दीजिए। अगर आप एक एरिया के प्रतिनिधि हैं तो उन समस्या में बात करिए। मैं दोनों पे प्रश्न करने जा रहा हूं। मुझे आप बताइए, डॉग बाइटिंग हुई, डॉग बाइटिंग का रेशियो दिल्ली में सबको पता है। जब डॉग बाइटिंग हुई उस आंकड़े को अगर मैं आपके रखना जिसे रखूंगा तो आप कुर्सी हिल जाएगी। आपके दोनों के हॉस्पिटलों के अंदर डॉग बाइटिंग के इंजेक्शन नहीं थे। दूसरे विषय पे आता हूं। उसके बाद हॉस्पिटल की अगर फैसिलिटीज को आप लेते हैं, कृष्णानगर जैसे एरिया के अंदर क्या एक हॉस्पिटल सफिशिएंट था जो चाइल्ड हॉस्पिटल डॉक्टर वोलिया बना के गए हैं? अगर उसके अंदर डिस्पेंसरी की रेशियो आप देखें, जिस डिस्पेंसरी को उससे पहले एक आधा एरिया डॉक्टर वालिया का था और आधा एरिया हर्षवर्धन जी का था, और हर्षवर्धन हेल्थ मिनिस्टर थे। हेल्थ मिनिस्टर होने के नाते दो वेरिएंट Corona के गुजर गए और कृष्णानगर के अंदर हाहाकार मच गया और हमारे हेल्थ मिनिस्टर उस समय मटर छिलते रह गए बैठते हुए। ये तो आपके नेताओं का हाल है। अब विषय पे आओ, विषय क्या है? कृष्णानगर के व्यापार संघ के अध्यक्ष कहते हैं मेरे मित्र जुगल जी, और इन्होंने कृष्णानगर के व्यापार संघ की आवाज तक नहीं दी यहां पर बैठ के कि कृष्णानगर के अंदर व्यापारियों की क्या प्रॉब्लम है। उनकी दुकानों पे करोड़ों रुपए लेने के बाद उनके बाहर अगर पार्किंग होती है तो पुलिस वाले उठा देते हैं, एमसीडी बैठे हैं मेरे भाई, फाइन कर देते हैं खड़े होने के बाद। क्या आपका, आप दोनों प्रतिनिधि, आपकी जिम्मेवारी नहीं बनती? जब हार्ट है जमुना पार कृष्णानगर का, उसको आपको देखने की जिम्मेवारी नहीं बनती? लेकिन नहीं, बिजली की तारें हैं तो ऐसे लटकी हुई हैं, उसके ऊपर कबूतर गिरते हैं, और कई बार ऐसे जोन के ऊपर बहुत सारा एक्सीडेंट हुआ है। कोंडली वार्ड में चले जाइए, कोंडली वार्ड के अंदर पिग एनिमल्स घूमते हैं जो नालियों के अंदर बद से बदतर हालत करते हैं।
सर जल्दी सर। हम्म
मैं निगम पार्षद से पेश करना चाहता हूं, क्या आपने उसका रखरखाव ठहराव करा क्या आपने?
ठीक ठीक है सर, जवाब ले लेते हैं। संदीप जी जवाब दीजिए, और सवाल बिल्कुल वाजिब है, सवाल वाजिब है।
आपको आज आप
इसके अलावा डॉग बाइटिंग की बात कर रहे हैं, गाय घूमती रहती है सर इसी तरह से, ध्यान क्यों नहीं जाता आप लोगों का?
यस, गऊ तो इनकी माता है, लेकिन उसका दिल नहीं भाता इनका।
देखिए देखिए डॉग पार्टी, देखिए डॉग देखिए डॉग डॉग
माता जरूर है इनकी, लेकिन दिल
देखिए चंदा जी को
निगम निगम
नहीं भाता इनका।
कृष्ण नगर के बारे
का काम
मेरे पास
में कुछ नहीं पता।
निगम निगम का काम बड़ा निगम का काम इस मामले में बड़ा सीमित है।
आखिरी समय रह गया सर, एक एक करके सुन लीजिए।
जो जितने भी डॉग्स हैं उनका हम स्टरलाइजेशन करते हैं और दो हज़ार एक का एक्ट के हिसाब से जो कुत्ता जहां से उठाया जाता है चार दिन स्टरलाइज करने के बाद वहीं छोड़ा जाता है।
झूठ झूठ। कितना आंकड़ा है आप मुझे बता दीजिए, कितना आंकड़े के अंदर आपने डॉग नसबंदी करी, कितने आपने डॉग बाइटिंग के प्रमाण किए, मुझे आप बता दीजिए।
अगर क्या और और लगा लगातार लगा लगा लगातार लगा कृष्ण नगर के अंदर देखिए आप आप
कौन सी डिस्पेंसरी है कृष्णा नगर को आप बता दीजिए कि आपके एरिया के अंदर डॉग बाइटिंग लगने के बाद यहाँ जाना पड़ेगा।
चंदा जी, आपको कृष्ण
भी आप भी वही बात कर रहे हैं, आप
नहीं नहीं, आप
नगर की के बारे में भी नहीं पता है।
बात मैं कोई गलत आंकड़ा नहीं बता
फाइनल कमेंट,
आप मुझे ब्लॉक
मैं नहीं
फाइनल कमेंट दे दीजिए
बता दो चंदर कृष्ण नगर में
नहीं नहीं, नहीं आप मैं मैं बताता हूँ,
जुगल जी, जुगल जी,
कौन कौन से हैं।
कृष्ण नगर के अंदर
आप कृष्ण नगर के ब्लॉक नहीं
Aam Aadmi Party,
कृष्ण नगर के अंदर
बता सकते, ये हमें
एक सेकंड,
कृष्ण नगर के
कृष्ण नगर के जनता की
ठीक है सर।
लगातार प्राइमरी हेल्थ सेंटर।
आवाज उठा रहे।
जुगल जी, Aam Aadmi Party जो है जनता के बीच में, जनता के Aam Aadmi Party बहुत कोशिश कर रही है निगम पर काबिज होने की, कौन सा मुद्दा लेके जा रहे हैं जनता के बीच में कृष्णा नगर के लिए?
चंदर जी को ऊपर से थोप के भेजा गया है यहाँ। देखिए, हम जनता के पास मुद्दा निगम में लेके जा रहे हैं ईमानदारी का, भ्रष्टाचार मुक्त का, जो दिल्ली में जनता को केजरीवाल जी ने करके दिखाया। जनता का पैसा आज जनता को दिया जा रहा है।
चलिए ठीक है सर। चंद्रमोहन जी, Congress
मैं आपको
मैं आखिरी आखिरी
का Congress का मुद्दा, Congress का एजेंडा जल्दी बताइए सर, सिर्फ दस सेकंड है
बताना चाहता हूं, किसी स्टेट में नहीं दिया गया।
मैं मैं मैं
सर।
क्या क्या चीज का?
कंक्लूड करूंगा।
Congress कौन कौन से मुद्दे पर जा रही है चुनावों में?
देखिए, Congress आज बेसिक मुद्दा उन चीजों को लेके जाएगी, सफाई और कर्मचारियों की नियुक्ति, और उन अस्थायी टीचर, जिस बाईस हजार टीचर जिनको इन्होंने नौटंकी करके उनके सिस्टम को जोड़ा नहीं है दिल्ली के साथ।
हम्म ठीक है सर, ठीक है सर, ठीक है सर,
दो मुद्दे। तीसरे मुद्दे, हम स्वास्थ्य के ऊपर बहुत ध्यान देंगे, क्योंकि स्वास्थ्य के अंदर जो केजरीवाल जी ने नौटंकी करी है अपने मोहल्ला क्लिनिक की, और अभी रिसेंट उसके अंदर हुआ तीन बच्चे मर गए और चौदह बच्चे घायल हो गए, केजरीवाल जी पंजाब घूमते रह गए।
ठीक है सर जी, ठीक है सर। चलिए फाइनल कमेंट दीजिए संदीप जी, दस सेकंड है सर, फाइनल कमेंट सर।
देखिए देखिए लगातार कृष्ण नगर को साफ रखना, वहां का कंजेशन कम करना, और जैसे अभी हमने घर घर से गीला और सूखा कूड़ा उठा के निस्तारण का काम किया, उस काम को आगे बढ़ाना, स्ट्रीट लाइट्स जितनी है एल ई डी में कन्वर्ट हुई है उन्हें मेंटेन करना, और उसके अलावा कंजेशन को कम करना, इन्हीं मुद्दों के साथ दोबारा हम जनता के बीच में जो काम अच्छे किए उन्हें आगे बढ़ाएंगे।
हम्म चलिए सर, चलिए चलिए बहुत बहुत शुक्रिया आप आप सभी का हमारे साथ जुड़ने के लिए, तीनों ही मेहमानों को बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए, कार्यक्रम में शामिल होने के लिए। तो देखिए, दिल्ली का दंगल अभी भी चल रहा है, भले ही ये बहस जो है ये डिरेल भी होती है, मुद्दे भी हम लेकर आते हैं, समस्याओं की भी बात होती है, बड़ी बड़ी बातें भी कही जाती हैं कि इन समस्याओं का हमने समाधान किया, आगे जाएंगे तो भी करेंगे, लेकिन दिक्कत यह है कि हर बार यही समस्या मुद्दा बनके जनता के बीच में खड़ा हो जाता है और हर बार जनता यही सोचती है कि अब की बार हमारे जनप्रतिनिधि इन समस्याओं का समाधान करेंगे।